Hello everyone, this is Chandan Salgaonkar और दोस्तों आज के वीडियो में लेके आया हूँ I B P S P O के Interview Questions with Answers और विथ सम स्ट्रैटेजीज और थोड़े से टिप्स। आप लोगों के सजेशंस थे, मैं भी इस पर प्लानिंग कर रहा था, जैसे मैंने अपने पिछले वीडियो में बताया। तो मैं I B P S P O के कुछ क्वेश्चंस लेके आया हूँ। इससे पहले मैं कुछ चीज़ आपको बताता हूँ दोस्तों, ये एक वीडियो ही नहीं बनेगा इंटरव्यू पे, क्योंकि इंटरव्यू में बहुत सारे क्वेश्चंस होते हैं। तो मैंने सिलेक्टेड पहले कुछ पार्ट वन आज के लिए बनाए हुए हैं, आने वाले दिनों में और बनाऊंगा और इस पर आपको गाइडेंस करूंगा, ठीक है। लेकिन उससे पहले जिन्होंने भी I B P S P O mains clear किया है, बड़ा कॉन्ग्रेचुलेशंस यार, आपने बहुत बड़ा हर्डल पार किया है। Because mains कोई भी एग्ज़ाम पार करना मेरे हिसाब से बहुत बड़ी बात है। डजेंट मैटर वो क्लर्क हो, पी ओ हो या कोई भी एग्ज़ाम हो। सो वेरी गुड, नए साल में नई खुशखबरी। तो इंटरव्यू एक स्टेज बाकी है and definitely you will clear. And दोस्तों इस वीडियो को शुरू करने से आपको बताना चाहूँगा एक चीज़ है, इस लाइक अभी जो मेरा ये चैनल है वो एजुकेशनल है, जिसमें हम लोग बैंकिंग, गवर्नमेंट एग्जाम्स के बारे में बात करते हैं। इसके अलावा मेरी एक अलग दुनिया है, शायद स्ट्रेंजर्स जो भी है, मतलब जो मुझे पहचानते नहीं है उनको पता नहीं होगा, जाहिर सी बात है। वो ये है कि बेसिकली I am a शायर, मैं शायरी लिखता हूँ, शायरी गज़ल वगैरह। तो मेरा फेसबुक पे एक पेज है जिसका पेज पेज का नाम है लिरिक्स एंड शायरी लवर्स, ठीक है, लिरिक्स एंड शायरी लवर्स, जिसके लिंक मैं डिस्क्रिप्शन आपको दे दूँगा, उस पर जाइएगा और और उस पेज पे जाके आप फ़ोटोज़ पे क्लिक कीजिए ताकि आप फटाफट शायरी पढ़ सकते हो। अगर पसंद आए तो like and follow the page, ठीक है दोस्तों। तो अभी दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं, जैसे मैंने कहा था इंटरव्यू क्वेश्चंस। सबसे पहले दोस्तों पहला क्वेश्चन जो है आपको पता भी होगा, वो होगा tell me about yourself. अभी आप दो तरीके के कैंडिडेट्स होंगे, एक जो कंप्लीट फ्रेशर है, दूसरा होगा जो विद एक्सपीरियंस है। एक्सपीरियंस कोई भी होने दो, दो साल, चार साल, दस साल, ठीक है, लेकिन फ्रेशर या एक्सपीरियंस। अभी देखो मैंने पॉइंट आज बना के ही लाया हूँ ताकि आपसे डायरेक्टली बात कर सकूँ। पर्सनल इन्फॉर्मेशन आप बोलोगे, ठीक है, जिसमें आपका नाम बताइएगा, पेरेंट्स अगर वर्किंग है तो पेरेंट्स का डेजिग्नेशन एंड एक्सेट्रा, मतलब जो भी है, मतलब पापा आपके अकाउंटेंट है या जो भी है। उसके बाद आपका एजुकेशन आता है, एजुकेशन आता है। अच्छा दोस्तों एक चीज़ शायद आपको पता होगा, आप पेन और पेपर लेके बैठ जाइएगा, क्योंकि मैं अभी वो समझ रहा हूँ कि आप पेन और बुक के साथ बैठे रहोगे, तो नोट डाउन करते रहिएगा पॉइंट्स, ठीक है। तो I continue personal information, उसके बाद एजुकेशन। एजुकेशन में दोस्तों आपकी कॉलेज डिग्री, आपका कॉलेज, आपका सिटी नेम, और अगर आपके लास्ट ईयर में कुछ स्पेशलाइजेशन के कोई सब्जेक्ट है मार्केटिंग फाइनेंस, तो वो मेंशन कीजिएगा। Then work experience, तो ये जिन जिन का वर्क एक्सपीरियंस है if any. और वर्क एक्सपीरियंस में सिर्फ ये मत कीजिएगा मैंने एक्स कंपनी में ये था, वाई कंपनी में ये था, जेड कंपनी में ये था, नहीं, वो ऐसा लग रहा है कि वो बुलेट पॉइंट के आंसर्स दे रहे हो। तो आपको क्या करना है कि मैं एज अ सेल्स रिप्रेजेंटेटिव था in so and so bank, ठीक है, उसके बाद मैं सी आर एग्जीक्यूटिव था in so and so bank, that's it, ठीक है।
इसके अलावा एनी अदर अचीवमेंट जो डिपेंड करेगा आपने कुछ अचीव किया, एनी अदर अचीवमेंट और एनी क्वालिफिकेशन if any, या फिर आपके करियर रिलेटेड आपको कोई कोर्स करना पड़ा तो वो मेंशन कीजिएगा, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों एक चीज़ होती है हॉबी, हॉबी को लास्ट में मेंशन कीजिएगा। और एक चीज़, अभी कुछ कुछ लोग क्या बोलते हैं, हॉबी ऐसे बोल देना छोड़ देना होता है। नहीं दोस्तों, ये इंटरव्यू सीरियस लेवल पे रहेंगे, क्योंकि मैं इसका तजुर्बा देता हूँ। थोड़ा एक रफली एग्जांपल देता हूँ जो मैंने बहुत लोगों से सुना है कि बॉयज़ जो होते हैं वो हॉबी में जनरली क्रिकेट बोलते हैं, बाकी कुछ बोले या ना बोले क्रिकेट बोलते हैं, ठीक है। अभी देखो वो आपको क्रिकेट खेलने का तो बोलेगा नहीं कि तेरी बल्लेबाजी कितनी अच्छी है या तेरे गेंदबाजी में कुछ सुधार आया है क्या, बट the point is वो क्रिकेट से रिलेटेड कुछ ना कुछ सवाल पूछेगा। और एक्सपेक्ट मत करना सिर्फ बी सी सी आई या इंडियन क्रिकेट के बारे में पूछेगा। हो सकता है ऑस्ट्रेलिया में कुछ अवार्ड सेरेमनी हुई है तो फला किस्म का अवार्ड किसको मिला। तो बॉस ये क्वेश्चंस टफ होते हैं, टफ होते हैं मतलब अगर आप नहीं पढ़ रहे हो तो मत देना। कहने का पॉइंट ये, हॉबी वही बोलो जिसके बारे में आपको पता हो, सिर्फ आपने उस सेक्टर में क्या चल रहा है। मैं अपना एक एग्जांपल देता हूँ। जब मैं शायरी लिखता हूँ तो मुझे पूछा गया था हॉबी के बारे में, तो मैंने कहा था I write shayaris and ghazals, ठीक है, मैंने इतना ही बोला। तो उसका उनका जो रिएक्शन था इंटरव्यू का था, अच्छा शायरीज लिखते हो आप, तो बोला या I do write. सो तो उन्होंने ऐसे मजाक बना के पूछा, क्योंकि शायर जो होते हैं रूमानी अंदाज के, तो उन्होंने बोला so you write romantic shayari, मैं बोला yes I write, but at the same time even I write sad sad kind of shayari और मोटिवेशनल, ओके। तो उन्होंने मुझे ऑन the spot बोला कि कोई एक मान लो आपको किसी को प्रपोज करना तो शायरी सुनाओ, तो मैंने उनको शायरी सुनाई। क्यों पता है, मैं तैयार था। इसका मतलब क्या था, मेरी वो एक दुनिया है शायरों की जो मैंने कहा था, तो उससे मैं बांधा हुआ था, मुझे पता है कि मुझे ज़रूरत लगेगी, ठीक है। अभी एक फॉर एग्जांपल देता हूँ, मान लो आपने क्रिकेट बोल दिया, ठीक है। अब क्रिकेट में एक बंदा है जो हाल ही में उसने retirement Lee, A B de Villiers, South Africa का एक fantastic cricketer A B de Villiers. जो देखते हैं, जिसने उनको देखा है, आपको पता है वो यार थ्री सिक्सटी प्लेयर है, वो कहीं भी शॉट मार सकता है। और just imagine bowler is bowling and batsman is playing this kind of shot, A B de Villiers. तो हम लोग क्या देखते हैं, क्या शॉट मारा यार, क्या खेलता है। आपको इंटरव्यू सवाल पूछ सकता है, मुझे उसने शॉट खेला, उस शॉट को क्रिकेट की लैंग्वेज में क्या बोलते हैं, और आपको पता नहीं होगा ना तो it does not look good, ठीक है। देखो ये पॉइंट से आपका पूरा करियर डिसाइड नहीं होगा, लेकिन ये पॉइंट पूछा क्यों जा रहा है, क्योंकि आपने बोला क्रिकेट, तो वही चीज़ बोलना जो आपको पता है, और कुछ मत बोलना। ऐसा भी नहीं होता कि मेरी कोई हॉबी नहीं है, तो उससे ये पॉइंट होता है कि यार बंदा डिटरमाइंड ही नहीं है, ठीक है। और कुकिंग के बारे में अगर कोई बोल रहे हो गर्ल्स या एनीथिंग, तो कुकिंग में आ, कहीं ना कहीं ऐसा हो सकता है कि मान लो आप सो एंड सो सब्जी you are making और उसमें ये ये हो गया तो क्या करोगे, ठीक है। अब दो चीज़ें इसमें, या तो आपने वो रेसिपी कभी बनाई नहीं है तो यार मतलब आउट ऑफ the box, और अगर बनाई है तो आपको पता होना चाहिए। तो मेरा कहने का पॉइंट है हॉबी वही बोलो जो थोड़ा लिमिटेड हो या पता हो। मैं शायरी का बोल सकता था क्योंकि मैं कॉन्फिडेंट था, ठीक है। मुझे पूछा गया आपके फेवरेट्स कौन है, तो मैंने बोला जावेद अख्तर जी मुझे पसंद है, गुलजार जी पसंद है और डॉक्टर राहत इंदौरी जी, इनका जनरली मैं पढ़ता हूँ, ठीक है। जो हाल हाल ही में आई I T Bombay में भी आए थे तो उनका वो लेटेस्ट प्रोग्राम था। मतलब ये डिटेल्स पता होनी चाहिए आप जो भी हॉबी बोलोगे, ठीक है दोस्तों। ये था पहला question, tell me about yourself. Then सबसे फेमस क्वेश्चन, इसको स्टार मार्क करना, ठीक है। इसका मैं थोड़ा आइडिया दूंगा और मैं चाहता हूँ इसका आंसर आप भी दो, आप कमेंट बॉक्स में दो, ठीक है। तो ज़रूरत पड़ी मैं इसको अगले वीडियो में भी इसको एलाबोरेट और करूँगा। क्वेश्चन ये है, why do you want to join banking sector. आप सभी लोग अलग अलग फील्ड से हो, ठीक है। अभी आपको इसमें क्या नहीं करना है, जिसमें मैंने कहा what not to say in interview, वो टिपिकल आंसर्स मत देना। मैं नॉर्मली बात ऐसे ही कर रहा हूँ आपसे <laughs> because typical answers मतलब it's my childhood dream, मेरा एक सपना था मुझे बैंकिंग में जॉब करूँ, ऐसे मत कहना। या फिर एक you know handsome salary, handsome salary मिलती है, प्रोफेशनल जॉब है, ऐसे मत कहना। क्योंकि ये आंसर्स क्या होते हैं पता है, uh, रटे रटाए कह सकते हो, या सेम टाइम ये तो पता ही है, ठीक है। लेकिन आप कुछ बताओगे कि बैंकिंग में ये सेक्टर से मैं अपनी ये स्किल ग्रोथ कर सकता हूँ, या मेरे पास मैंने इंजीनियरिंग किया है तो मेरे पास ये एबिलिटी है, फला किस्म की एबिलिटी है, तो इससे मुझे ये ग्रोथ मिलेगी, मैं इसमें करियर देख सकता हूँ जिससे ऑर्गेनाइजेशन की मदद हो। तो ये सुनने में कुछ नया और सेंसिबल लगता है, एक शब्द में कहूँ तो। And as I said, explain how you would use your skills to with respect to your banking operations. तो इसके हिसाब से आप बताना why do you want to join. इसके लिए आपको आपका बैकग्राउंड का पूरा इन्फॉर्मेशन होना चाहिए, क्योंकि आप सभी अलग अलग से हो, कोई कॉमर्स से, कोई लॉ से, कोई इंजीनियरिंग से, ठीक है। इस तरीके से आप प्लानिंग करना। आप चाहे तो इस क्वेश्चन के लिए आंसर कर सकते हो, ठीक है, क्योंकि आप कमेंट करोगे तो हर एक के अलग अलग नज़रिए होंगे, तो देखने में इंटरेस्टिंग रहेगा आप जवाब देते कैसे हो। मेन चीज़ एज अ रॉ रॉ या फ्रेश आप क्या सोचते हो वो मुझे भी पता चल जाएगा, ठीक है। तो ये था second question. Then will you leave this job if you get a better opportunity. देखो काफ़ी किलर क्वेश्चन है। मैं आपको मान लो चालीस हज़ार दे रहा हूँ और मैंने पूछा आपको या तेरे को अच्छा जॉब मिल गया तो छोड़ के जाएगा क्या? अभी देखो on the spot face to face पूछ रहा हूँ, ठीक है। तो it is like see banking is a good career option, ये सब चीज़ें आप बोल सकते हो। और इस क्वेश्चन में पता है उनको क्या जानना है, they want to know your loyalty, ये बंदा कितना लॉयल है, ठीक है। You can say like I am prefer a consistent stable lifestyle instead of changing every time for financial benefit, ठीक है। तो इससे पता चलेगा कि ये बंदा यार मतलब बात बात में घूमता नहीं यहाँ वहाँ, फिक्स्ड है और स्टेबल माइंड है उसका, ठीक है। In fact this is also question you can answer.
ठीक है। Then how how your educational background is और qualification is going to help company. तो अपना एजुकेशनल बैकग्राउंड बताना कि जिससे आपको कंपनी की मदद मिले, कि वो क्या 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 आपका नॉलेज है जो आपको, और उसमें ये क्वेश्चन फ्रेशर पे भी लागू होगा। फ्रेशर वाले आप यहाँ पर सोचना आप बच निकलोगे, आपको भी ये लागू होगा, क्योंकि आपका एक्सपीरियंस नहीं है ना, तो वो एजुकेशनल बैकग्राउंड पे वो लोग पूरा निचोड़ के पूछेंगे आपको। तो सिर्फ अपने मार्क्स के लिए जो डिग्रीज हासिल की है ना, तो वो मत करना, वो मार्क्स की ज़रूरत अभी आपको पड़ने वाली है कि आपने जो भी थियोरेटिकल नॉलेज पढ़ा है या प्रैक्टिकल नॉलेज जो पढ़ा है। And you can talk about your communication skill, you can professional skill या टेक्निकल नॉलेज, जो भी आपका बैकग्राउंड है, ठीक है। लेकिन वो चीज़ बराबर आनी चाहिए। याद रखना ये कोई कॉमर्स का टिपिकल एग्जाम नहीं है फाइनल ईयर का कि कुछ भी बोल के आओगे या कुछ भी लिख के आओगे तो मिलेगा। वहाँ दस में से लेटर में मिलता है। यहाँ पे याद रखना इंटरव्यूअर को हमेशा रिस्पेक्ट देना, वो आपसे ज़्यादा जानता है, ये होती है उसको रिस्पेक्ट देना। कोई भी फील्ड का बंदा आपके सामने उसके सामने बैठ जाए, हमेशा याद रखना उसको आपसे ज़्यादा पता है। ये होता है गिविंग रिस्पेक्ट। सो that आप जो भी कहो ना उसमें सच्चाई होनी चाहिए। तो कुछ नहीं पता, you can properly say sorry sir I do not know. वो घुमा फिरा के आंसर्स एग्जाम में मिलते हैं, मैं ओपनली कहता हूँ वो मिलते हैं, बट यहाँ पे नहीं, वो सीधा निगेटिव जाता है आपको कि थोड़ा थोड़ा पढ़ा है, थोड़ा थोड़ा नहीं आता, इससे बेटर है नो बोलना। Then what are your strength और वीकनेस। स्ट्रेंथ तो बता सकते हो, बट वीकनेस की बात करता हूँ। एक ऐसा हो सकता है कि I strictly follow rules, ठीक है, और कोई अगर रूल फॉलो नहीं करता है तो मुझे बुरा लगता है, तो मैं थोड़ा थोड़ा टेंशन में आ जाता हूँ। इसमें क्या पता है पता है वीकनेस में मैंने अपना वीकनेस पता है, साथ में उसके अंडर में अपना स्ट्रेंथ कवर अप कर रहा हूँ। क्योंकि देखो रूल फॉलो करना it's a good thing कि आप कंपनी के लॉ एंड ऑर्डर को या जो भी रूल्स एंड रेगुलेशन को फॉलो करते हो, और इससे मुझे नाराज़गी होती है कि कोई दूसरा फॉलो नहीं करता, मेरा जूनियर या मेरा एम्प्लॉय। तो कहीं ना कहीं आप you know इसमें क्या होता है, it's amazing if your weakness is covering your strength point. या फिर एक ऐसा हो सकता है कि I think too much, तो इसको अभी आप ऐसा बोल सकते हो I think too much में मतलब कि सर कोई भी प्रोजेक्ट मुझे करना है और मैं ज़्यादा सोचता हूँ, ज़्यादा सोचने के बाद मान लो वही सोल्यूशन दे रहा हूँ, तो कभी कभी ये सोचता हूँ यार मैंने ऐसा क्यों किया, मतलब वही सोल्यूशन करेक्ट टाइम वेस्ट किया। लेकिन इसमें एक चीज़ है, कंफर्म तो किया। और दूसरी चीज़ कभी कभी सोचने का ऐसा लगता है अरे ए वाला सोल्यूशन नहीं बी वाला सोल्यूशन करना चाहिए, तो इससे क्या होगा, सोचने से फ़ायदा हुआ। So you can say sir it's I think too much but I think sometime it is important also for the beneficial of the company. तो कहीं ना कहीं आपको ना स्ट्रेंथ पॉइंट भी कवर कर रहे हो, ये स्मार्ट आंसर्स आप ऐसे दे सकते हो। Then qualities of bank officer, bank officer की क्वालिटी जनरली क्या होती है, लीडरशिप, हॉनेस्टी, एफिशिएंसी एक्सप्लेन करना। लेकिन उसके बाद एक killer question, do you have those qualities? So you have to be honest what qualities you have, and at the same time you have to say it's like There are some qualities which I am which I try to develop over a number of months और years and I will try to improve myself day by day. हमेशा ये मत कहना कि बॉस हॉनेस्टी की शुरुआत हमसे होती है, ऐसे मत बोलना कि ईमानदारी के हम लोग भक्त हैं, ऐसे मत कहना, भले आप हो बट वो वहाँ पे नहीं होता है। Because it's like यार यार ये तो अपनी ही बात कर रहा है, यार इसको तो सब आता है, ऐसा नहीं। बी ग्राउंडेड, आसमान को छूना है पर पैर ज़मीन को रखना, याद रखना, तभी आप ऊंचा उड़ सकते हो, ऊंचा जा सकते हो, ठीक है। और वही क्वालिटी बोलना जो आपको पता है और जिसके बारे में अच्छे से बोल सकते हो। Then why didn't you go for the higher studies. इसमें देखो क्या होता है, आ, कभी कभी कुछ लोग ग्रेजुएट होके ही निकल जाते हैं, ठीक है, तो और वो मान लो कि उनके परसेंटेज इतने ज़बरदस्त रहते हैं, एट्टी एटी फाइव परसेंट, फिर भी तो सोचने को आता है एज ए इंटरव्यूअर, यार ये एम बी ए या ऐसे कोर्स के लिए क्यों नहीं जा रहा है, ठीक है। यहाँ पे एक ही एक ही चीज़ बोलूँगा, टेल the exact reason, जो एक्यूरेट रीज़न है वही बोलो, कुछ भी हो, फाइनेंशियल कंडीशन है what ever, ठीक है। ऐसे मत कहना यार वो एम बी ए यार बोरिंग था, मज़ा नहीं आया, नहीं, किसी भी कोर्स को नीचे मत करना, ठीक है। आपका इसमें एक चीज़, आपका करियर गोल बताओ, फाइनेंशियल इशूज है कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट मेन चीज़ एक्यूरेट रीज़न बोलना। Then what are your career goals right now, five years from now, ten years, ठीक है। अभी देखो आप एस ओ का सॉरी पी ओ का दे रहे हो, तो अभी या, याद रखना ऐसे मत बोलना मैं आप अपने आप को यार ए जी एम देखता हूँ या असिस्टेंट मैनेजर या deputy manager. What you need to say कि सबसे पहले मुझे देखना पड़ेगा मैं किस बैंक में ज्वाइन होऊंगा, क्योंकि अभी तक आपको पता नहीं है, ठीक है। हर एक की वैकेंसी, हर एक का क्राइटेरिया थोड़ा अलग है, तो ये चीज़ अभी गुलदस्ते में, इंटरव्यू चल रहा होगा तभी भी, तो मतलब डिपेंडिंग अपॉन the bank, मान लो मैंने आंध्रा बैंक में ज्वाइन कर लिया, तो you can tell them that वहाँ पे जैसे वर्किंग कंडीशन होंगे, जैसे भी ग्रोथ होगा तो उसमें होगा, बट हाँ सात आठ साल के या दस साल के बाद मैं डेफिनेटली कह सकता हूँ मैं एक ऐसी पोजीशन में रहूँगा जहाँ पे मैं नई नई चीज़ सीख रहा हूँ, I am learning new new things. इस तरीके से आंसर पुट करो, ठीक है। एकदम ऐसे कमांड मत करना कोई भी चीज़ में, ठीक है, वो कमांड करते तो थोड़ा अच्छा नहीं लगता है। अगला question, your management style of work. Your management style of work, you can say कि मैं रिपोर्ट डेली करूँगा, जो नहीं जो चीज़ नहीं सीख सकता या नहीं आती वो मैं टीम लीडर्स या जो मेरे टीम मैनेजमेंट है उनसे सीखूंगा और इस तरह से अपने आप को इम्प्रूव करूँगा। Any example where you handle pressure. Professional होगा तो बेटर होगा, प्रोफेशनल अगर नहीं है तो पर्सनल लाइफ से कोई ऐसा सिचुएशन हैंडल करो। पर्सनल वाला में ऐसा हो सकता है कि मान लो सोसाइटी में आपके इवेंट हो रहा है तो कुछ आपने हैंडल किया कुछ सिचुएशन या कोई भी छोटा मोटा एग्जाम्पल दे सकते हो। याद रखना ये क्वेश्चन ऐसा नहीं कि सिर्फ प्रोफेशनल वालों को होता है, पर्सनल वालों को भी रहेगा, तो ध्यान से आप लोग इसको सॉल्व करिएगा, ठीक है। एक फेमस क्वेश्चन, इसका भी आंसर आप करना, मैंने तीन क्वेश्चन से बाद में मैं रिपीट भी करूंगा। Why should we hire you, You can say you can show you, मैं इसमें सिर्फ पॉइंटर देता हूँ, I can show my skills for the benefit of the organization, then achieving goal, then you can mention that you can achieve your goal mention time. इसमें एक नोट देता हूँ प्रोफेशनल्स के लिए भी और फ्रेशर्स के लिए भी, एजुकेशनल बैकग्राउंड का टॉपिक अच्छे से पढ़ना, स्पेशली लास्ट ईयर में आपने जो सब पढ़ा है ना, ठीक है, और ऊपर ऊपर से आंसर मत देना, सारी चीज़ें पढ़ के जाना। Like for example you can say कि अगर एच आर हो, ठीक है, अगर if H R में हो तो मैं पूछूंगा तुम्हारे कंपनी में तुम्हारे दो जूनियर कॉन्फ्लिक्ट कर रहे हैं तो मैनेज कैसे करोगे। ये कोई सड़क छाप गुंडागिरी नहीं है, ये प्रोफेशनल है, तो आपको बताना पड़ेगा how will handle. तो इस तरीके से अपने प्रोफेशनल जो रहेंगे इसके हिसाब से आप हैंडल करो, क्योंकि इसमें अब ना मैं केस सिचुएशन दे रहा हूँ कि बंदे को मैंने हायर किया और बोला तो एच आर है या तो इस तरह को मैंने ये सिचुएशन दी तो हैंडल कर पाएगा कि नहीं, और वो सिचुएशन और वो हैंडलिंग प्रोसेस प्रोफेशनल होना चाहिए। तो अपने एजुकेशनल बैकग्राउंड के हिसाब से रेडी रहो। Then एक जजमेंटल क्वेश्चन बताता हूँ, what are your views on demonetization. अच्छा, पूरा अच्छा मत कहना, पूरा बुरा मत कहना, कंक्लूजन देना। और इसमें एक चीज़, पॉलिटिकल पार्टीज़ में किसी की तारीफ या किसी की बुराई मत करना, ठीक है, वहाँ पे एकदम पर्सनल गुस्सा मत निकालना कि ये ये हुआ वो वो हुआ। देश के हित में देखना आपको क्या लगा क्या नहीं लगा, और इस ऐसे क्वेश्चंस पे रेडी रहना। जजमेंटल क्वेश्चन ये थोड़े कंट्रोवर्शियल भी क्वेश्चंस हो सकते हैं, जैसे मैंने कहा था, उसे प्रॉपर व्यू रखना, ठीक है। Then e commerce के क्वेश्चन पूछ सकते हैं, then banking transaction types, जैसे मान लो अभी, और ऐसे भी आ सकते हैं, रिवर्स रेपो रेट क्या होता है, रेपो रेट क्या होता है, कैश रिजर्व रेशियो क्या होता है, जब बेसिक बैंकिंग ट्रांजैक्शन, ठीक है। इसके अलावा then do you think you are over qualified, ये questions. Do you think you are over qualified मतलब कभी कभी क्या होता है कि उनको लगता है ये बंदे का इतना डिग्री है और ये क्लर्क के लिए जा रहा है, ठीक है, मैं एग्जांपल दे रहा हूँ, हालांकि पीओ के इंटरव्यू के लिए दे रही हो तो, या फिर वो बोलोगे आप या एसओ के लिए डिजर्व कर दो, पीओ के लिए क्यों आ रहे हो, ठीक है। Be ready with your confirm answers, ठीक है। देखो अभी आप आ, मैं आपको बताता हूँ, कुछ वीडियो कुछ आंसर आपको क्लियर नहीं हो, कोई इशू नहीं, कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो, उसके लिए मैं अलग से आपको दूंगा। पर मैं कहीं ना कहीं आपको एक चांस क्यों दे रहा हूँ, क्योंकि मैं देखना चाहता हूँ कि एज अ रॉ आप क्या सोचते हो, क्योंकि क्या होगा पता है, फिर मेरा आंसर आएगा, फिर आपका आएगा, मैच करके देखो, हो सकता है आपको एक कंबाइन आंसर मिले, क्योंकि हो सकता है आपका नॉलेज ऑलरेडी हो। क्योंकि देखो आप अगर रटा हुआ पढ़ के जाओगे ना तो प्रॉब्लम क्या होगा पता है, आपके दिमाग में वही मीटर दौड़ेगा कि चंदन सर ने इतना कहा था, ठीक है। लेकिन वो बंदा आपके आंसर में अगर आपको रुका के कुछ पूछता है तो आपको आंसर करना तो पड़ेगा ना। इसीलिए बोल रहा हूँ अपने भी आंसर्स तैयार रखिएगा, ताकि मैं उसमें फिर एडिशन आपको गाइडेंस कर सकूँ।
Then एक question like surgical attack on Pakistan, was it necessary, was it a good move, it was a good decision और what? It's like terrorist का इशू था, they were crossing the border, so कहीं ना कहीं हमें थोड़ा जवाब देना ज़रूरी था। तो it was a nice move in terms of country and the development. तो दोस्तों ये थे कुछ, पता नहीं पंद्रह सोलह कितने क्वेश्चंस थे, ये क्वेश्चंस थे, ठीक है। इसमें मैंने मिक्स क्वेश्चंस किए, कुछ बेसिक किए, कुछ कॉन्ट्रोवर्शियल किए, कुछ जजमेंटल किए, कुछ फेमस क्वेश्चंस जो थे बताते हूँ, ठीक है। Why do you want to join banking sector, ठीक है। Then why should we hire you, ठीक है। और एक uh, बड़ा interesting question है, will you leave this job if you get a better opportunity. आप इसमें सोचिएगा, आपको कोई भी इसमें क्वेश्चन, इन तीन क्वेश्चन में से स्पेशली आपको लगता है कि किसी के लिए मैं और आपको कुछ डिटेल्स दूं और ज़्यादा, तो बताइएगा और डिटेल में, ताकि मतलब उसका आंसर मैं मैं पूरा उसका आंसर दे दूंगा कैसा उसको बनाना है, ठीक है। तो अभी तक के लिए इस वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए शुक्रिया।